हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 13.1 का क्वेश्चन नंबर 29 देखते हैं क्या है। Let a one a two up to a n be the fix real number and define a function f x equal to x minus a one, x minus a two up to x minus a n. क्या कहा है क्वेश्चन के अंदर कि a one a two a n जो है कोई फिक्स रियल नंबर्स हैं, वो सब मिलके क्या करते हैं, किसी फंक्शन को डिफाइन कर रहे हैं, और वो फंक्शन क्या है हमारा x minus a one, x minus a two, x minus a n. तो इन सब की मल्टीप्लीकेशन करके जो भी आएगा वो क्या होगा, हमारा फंक्शन होगा। Then क्या करना है, what is the limit x tends to a one f x. तो x अप्रोचेस टू अगर ए वन हमारी लिमिट हो तो ये फंक्शन हमारा क्या बनेगा, क्या इसका सॉल्यूशन होगा। नेक्स्ट क्या कहा है, for some a not equal to a one a two a n, कोई भी अनदर नंबर है जो कि a one a two a n के इक्वल नहीं है, उसको कंप्यूट कीजिए limit x approaches to a f x. तो इसका क्या सॉल्यूशन होगा। तो क्वेश्चन के यहाँ पे दो पार्ट यहाँ पे हमें गिवन है, घबराने की जरूरत नहीं है, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लगता होगा कैसा क्वेश्चन दे रखा है यार, समझ में ही नहीं आ रहा करना क्या है। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है। देखो सबसे पहले देखते हैं अपना फंक्शन क्या गिवन है, एफ ऑफ एक्स, वो हमें गिवन है x minus a one, x minus a two up to x minus a n. इस फंक्शन के ऊपर जो भी कारीगरी करनी है, जो भी काम करना है, हमें इस फंक्शन के ऊपर करना है। पहली जो लिमिट दे रखी है ये दे रखी है, इसको सिंप्लीफाई करते हैं फर्स्ट पार्ट के अंदर। हमें दे रखा है limit x approaches to a one f of x. Clear. यहां पे जो भी फंक्शन है उसको उठा के क्या कर दो, पुट कर दो। तो यहां पे क्या आ जाएगा हमारा limit x approaches to a one, function की जगह क्या आ जाएगा x minus a one, x minus a two और x minus a n. Clear. अब यहां पे x की वैल्यू क्या है, ए वन। यहां पे कोई कंडीशन तो नहीं दे रखी हमें कि भाई लेस देन ये वैल्यू हो तो ये फंक्शन यूज कीजिए, ग्रेटर देन हो ये फंक्शन यूज कीजिए, या फिर कोई मॉडुलस के फंक्शन दे रखा हो, ऐसा तो कुछ भी नहीं है। डायरेक्टली सिंपली हमें करना क्या है, जो भी हमें लिमिट गिवन है उसको यहाँ पे पुट कर देना है। तो पुट कर लो भाई, देखते हैं क्या आता है। यहाँ पे x की जगह ए वन पुट करते हैं तो यहाँ पे क्या हो गया, a one minus a one into में यहाँ पे x की जगह a one minus a two up to a one minus a n. Clear. अब इसको नेक्स्ट स्टेप पे सोल आउट देखते हैं क्या करते हैं। ए वन में से ए वन गया तो कितना बचा, जीरो। जीरो की यहां पे देखो सारे मल्टीप्लीकेशन में है, जीरो की किसी से भी मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर क्या आ जाएगा, जीरो। ये हो गया इसका सॉल्यूशन। बड़ा सिंपल था, कोई दिक्कत की बात नहीं है। सेकंड पे चलते हैं। सेकंड जो पार्ट है हमारा इसका, वहां पे क्या दे रखा है, limit x approaches to a f x. इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, limit x approaches to a f of x. फिर हमें क्या करना है, अपना फंक्शन ये पिक करना है और यहां पे उठा के रख देना है। तो यहां पे क्या आ जाएगा, limit x approaches to a, function क्या है हमारा x minus a one, x minus a two, और यहाँ पे लास्ट टर्म जो है हमारी क्या है, x minus a n. Clear? X approaches to a है तो a क्या करेंगे हम इसके अंदर पुट कर लेंगे x की जगह, तो क्या बनेगा हमारा यहाँ पे a minus a one, a minus a two और a माइनस ए एन। बस this is the answer. Simplify हो गया, कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन था। बस यहाँ पे स्टेटमेंट इतनी लेंथी दे दी कि बच्चे कंफ्यूज हो जाएं और छोड़ दें कि ये क्वेश्चन तो हमसे नहीं होगा। बट सपोर्ट में आपकी Nexa Classes है, आप Nexa Classes का सपोर्ट करते हो तो बेफिक्र रहिए, बेफिक्र होके बिंदास मैथमेटिक्स सोल्व कीजिए। Thank you students for watching Nexa Classes और thanks for your love and support for Nexa class.